इतिहास में दर्ज है कि आखरी मुगल बादशा बहादूर शाह जफर के 20 बेटे थे उनमें से दो बेटे यानि कि मिर्जा जवान भक्त और मिर्जा शाह अब्बास की ये तस्वीर सोशल मीडिया पर बार बार सामने आती रहती है ये दोनों आखरी मुगल बादशा बहादूर शाह जफर के वन्शच थे और ये फोटो सोशल मीडिया पर ये दिखाने के लिए डाली जाती है कि मुगल असलियत में वैसे हटे कटे और सुन्दर नहीं थे जैसे फिल्मों और टीवी सीरियलों में उनको दिखाया जाता है 1858 में अंग्रेजों ने बहादूर शाह जफर को सरेंडर के बदले निर्वासन की शर्त रखी जफर को बर्मा के रंगून में भेज दिया गया बर्मा को आज की डेट में मैनमार के नाम से जाना जाता है उनके साथ रंगून जाने वालों में मिर्जा जवान बक्त और मिर् जफर्ण ने हुमायू के मकबरे में शरण ली मेजर विलियम हडसन की अगुआई में ब्रिटिश फोज ने मकबरे को चारो तरफ से गेड़ लिया 20 सितंबर 1857 को जफर्ण ने हडसन के सामने आत्म समर्पन कर दिया और शर्थ ये रखी कि उनके परिवार की जिंदगी बक्ष दी जाए हडसन ने मुगल बाश्चा के परिवार के करीब 16 सदस्यों को गिरफतार कर लिया कुछ इतियासकारों के अनुसार इन में जवान बक्त और शाह अब्बास भी शामिल थे अगले दिन हडसन ने तीन मुगल शहजादों की बिना शर्थ आत्म समर्पन की मांग रखी इन तीन मुगल शहजादों में शामिल थे मिर्जा मुगल, मिर्जा खिजर सुल्तान और जफर के पोते मिर्जा अबू बक्त हुमाईयू का मकबरा ही आत्म समर्पन की जगा के रूप में चुना गया गिरफतार मुगल खांदान को पूरी सुरक्षा के बीच बैल गाडियों में बिठाकर ले जाया गया तारीक थी 22 सितंबर 1857, काफिला जब दिल्ली गेट के पास पहुँचा तो उसे हजारों मुसल्मानों ने घेड लिया सब ने सिर पर कफन बांध रखा था ब्रिटिच इतिहासकार विलियम डेल रिम्पल ने अपनी किताब दललाश्ट मुगल में हडसन के हवाले से लिखा है चारों तरफ जिदर भी मेरी नजर जाती है गाजी ही गाजी दिखते हैं कहा जाता है कि हडसन ने उन तीन शहजादों को बैल गाड़ी से उतरने का फर्मान सुनाया उन्हें निर्वस्तर करवाया और फिर पॉइंट ब्लैंक रेंज पर गोली मार दी शवों को तीन दिन तक चांदनी चोक की एक कोतवाली के बाहर लटकाए रखा गया ताकि विद्रो की बची कुछी आवाजे भी अंजाम सोच कर चुप हो जाएं हडसन के सामने रखी शर्त के अनुसार बहादुर शाह जफर को अंग्रेजों ने मौत की सजा नहीं दी बलकि रंगून निर्वासित कर दिया 7 अक्टूबर 1858 को जब आकरी मुगलों ने रंगून का सफर शुरू किया तो बैल गाडियों में मिर्जा जवान भक्त और मिर्जा शाह अबास भी थे रंगून में जफर की तबियत दिन बदिन खराब होती गई 6 नवंबर 1862 को लकवे का तीसरा दोरा पड़ा 7 नवंबर की सुबह 5 बजे आकरी मुगल बाश्या ने दम तोड़ दिया मिर्जा जवान भक्त को इतियास कारों ने जफर का लाडला बताया है और भक्त को मा जीनत महल इस तरह पाल पोस रही थी कि एक दिन उन्हें मुगलों की गद्दी पर बैठना है हाला की अंग्रेजों की निती सबसे बड़े बेटे को राज सौपने की थी इसलिए जीनत की पेशकस ठुकरा दी गई रंगून निर्वासित होने के बाद मिर्जा जवान भक्त को शराब की लत लग गई 18 सितंबर 1884 को महज 43 साल की उमर में लिवर सिरोसिस से मिर्जा जवान भक्त की मौत हो गई दो साल बाद जीनत महल ने भी दम तोड़ दिया मिर्जा शाह अब्बास की मौत 25 दिसंबर 1910 को हुई मुगलों के वंशज अब किस हाल में है ये पता लगाने की कोशिशे बार बार होती रहती है 2005 की एक टाइमस ओफ इंडिया की रिपोर्ट बताती है कि सदियों तक भारत में राज करने वाले मुगलों के वंशज जुग्गी जोपडी में रहने को मजबूर है उस रिपोर्ट में तब 60 साल की रही सुल्ताना बेगम के बारे में जानकारी थी सुल्ताना आकरी मुगल शासक बहादूर शा जफर की पोत्र वदू है रिपोर्ट के अनुसार अपनी शाही विरासत के बावजूद वो मामुली पेंशन पर रोज मर्रा की जरूरतों को पूरा करने की जद्दो जहद में लगी रहती है वो हावडा की एक जुग्गी जोपडी में रह रही है यही नहीं उन्हें अपने पडोसियों के साथ किचन साजा करनी पड़ती है और बाहर के नल से पानी भढ़ना पड़ता है 2010 की एक टाइमस ओफ इंडिया रिपोर्ट बताती है जफर के बाद की छटी पीडी के जियाउदीन तुसी भी बेहत कंगाली में गुजरबसर कर रहे है किराय के घर में रहने वाले तुसी ने उस टाइम की UPA सरकार से मुगलों की जितनी भी संपतिया हैं उन्हें उनके नाम पर जारी करने की मांग की थी सरकारी नोकरी के बाद उनकी जिन्दगी पेंचन पर ही चल रही है अगर आप ऐसी खबरे और जानना चाते हैं और देखना चाते हैं तो नीचे कमेंट सेक्शन में लिखके बताईए और इस वीडियो को जादा से जादा लोगों तक शेयर कीजिए